नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Priyanka Singh स्वागत करती हूँ आप सभी का। आज इस video में हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो कि बहुत सारे पेशेंट्स को बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। अगर आपको या आपके घर परिवार में किसी को अस्थमा है तो क्या आपको भी उनसे अस्थमा हो सकता है? इस तरह का जो सवाल है ये मैक्सिमम पेशेंट्स हमसे क्लिनिक में आके पूछते हैं कि हमारे फ्रेंड्स में किसी को बहुत ज़्यादा सीवियर अस्थमा है और उनको कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा अस्थमैटिक अटैक जब ट्रिगर होता है तो उनके आसपास जो लोग होते हैं उनको ऐसा लगता है कि उनको भी अस्थमा ना हो जाए। उनके आसपास अगर कोई भी खांस रहा है या छींक रहा है या फिर बहुत ज़्यादा उनको अस्थमैटिक अटैक जो है वो बाउट्स में आ रहा है तो आसपास के जो लोग हैं वो घबरा जाते हैं। यहाँ पे मैं बताना चाहूँगी कि अस्थमा जो है वो कंटेजियस बिल्कुल भी नहीं होता। तो अगर आपके फैमिली में, आपके फ्रेंड्स में किसी को भी अस्थमा है तो ऐसा नहीं है कि वो आपको भी ट्रांसफ़र हो जाएगा आपके किसी भी नोन पर्सन से। तो अस्थमा जो है वो मोस्टली हम ये मान के चलते हैं कि ये जेनेटिक होता है, कहीं ना कहीं ये हमारी family history में रन करता है। और इस तरह के पेशेंट जिनके मदर फादर grandparents के अंदर अस्थमा जो है वो देखने को मिला हो या हाइपर एक्टिव एयरवे डिजीज़ देखने को मिली हो, तो इस प्रकार के पेशेंट्स में संभावना हो जाती है कि आगे जाके इनको भी अस्थमा हो सकता है। लेकिन अगर आप एक घर में रह रहे हैं, एक क्लोज एनवायरनमेंट में रह रहे हैं और किसी एक पर्सन को अस्थमा है उससे किसी दूसरे को हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। तो यहाँ पे जैसा कि आप लोग जानते हैं, अस्थमा हमारी सांस की नली की एक ऐसी बीमारी है जिसके अंदर हमारी जो सांस की नली है इसमें सूजन आ जाती है, इसके अंदर जो म्यूकस है उसकी प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होने लगती है, जिस वजह से हमारे जो एयरवेज हैं वो कहीं ना कहीं संकरी हो जाते हैं, नैरो हो जाते हैं और हमें सांस लेने में और सांस को बाहर छोड़ने में तकलीफ़ होती है, जिसके वजह से कुछ लक्षण बनते हैं जैसे कि बहुत ज़्यादा खांसी होना, wheezing होना, सांस लेने में तकलीफ़ होना और छाती में एक तरीके का भारीपन महसूस होना। वैसे तो अस्थमा के कई प्रकार होते हैं, जैसे कि अडल्ट ऑनसेट अस्थमा या फिर ई आई बी यानी कि एक्सरसाइज इंड्यूस ब्रोंकोकॉन्स्ट्रिक्शन, इसके अलावा एलर्जिक अस्थमा या फिर अस्थमा सी ओ पी डी ओवरलैप। तो ये बहुत सारे टाइप्स हैं जो हमें देखने को मिलते हैं कि अगर हम risk factor की बात करें कि ऐसे कौन से मरीज़ हैं जो प्रोन हैं, मतलब ऐसे कौन से पेशेंट्स हैं जिनके बॉडी में संभावना ज़्यादा है कि ये अस्थमैटिक हो सकते हैं अगर इन्होंने अपना ध्यान नहीं रखा। तो अगर हम ऐसा पहला पॉइंट मैं आपको बताऊं तो अगर हम पहले risk factor की बात करें तो सबसे पहला जो इसमें risk factor है जो कि हमें आगे जाके अस्थमा क्रिएट कर सकता है वो है हमारे जीन्स यानी कि genetic factor. तो अगर हमारे parents के अंदर किसी को भी अस्थमा है या फिर ऐसी कोई बीमारी है जिसमें उनको सांस लेने में तकलीफ़ होती है, तो यहाँ पे इनकी जो next generation है उनको संभावना हो सकती है आगे जाके कि उनको किसी भी एज ग्रुप में अस्थमा जो है वो बाहर आ सकता है, डिटेक्ट हो सकता है।
दूसरा, अगर हम risk factor की बात करें तो वो हो सकता है ऐसा एनवायरनमेंट में रहना जिसमें कि पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो। जैसे अगर मैं बात करूं तो जो मेट्रो सिटीज़ हैं उनमें बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रियल एरिया है, इंडस्ट्रीज़ बहुत ज़्यादा हैं, जिसके वजह से वहाँ पे पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और ट्रांसपोर्टेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और जो धुआं है एनवायरनमेंट में वो बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। तो ऐसे लोग जो इस प्रकार के एनवायरनमेंट में रह रहे हैं, इन पेशेंट्स को भी आगे जाके अस्थमा होने का खतरा बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं रहता है। थर्ड, अगर हम risk factor की बात करें तो इस प्रकार के पेशेंट जो कि ओबीज़ होते हैं, जिनका बॉडी वेट थोड़ा ज़्यादा है, वो भी इसकी तरफ थोड़े प्रोन होते हैं, अस्थमा की तरफ उनका जो टेंडेंसी है वो थोड़ा सा बढ़ा हुआ होता है। नेक्स्ट, अगर हम risk factor एसोसिएट करें तो ऐसे पेशेंट्स जिनका जो बॉडी है वो किसी भी एलर्जन की तरफ एक तरीके से रिएक्शन दे रहा है, यानी कि एनवायरनमेंट में जो पॉलन है या फिर हमारे एनवायरनमेंट में जो स्मोक है, स्मोक है, जिसकी तरफ किसी एक पेशेंट का बॉडी रिएक्ट नहीं कर रहा, वहीं पर कुछ ऐसे पेशेंट भी हो सकते हैं जिनका बॉडी उस पर्टिकुलर एलर्जन की तरफ बहुत ज़्यादा रिएक्ट कर जाए। तो इस प्रकार के पेशेंट्स को भी तकलीफ हो सकती है और अस्थमा आगे जाके हो सकता है। नेक्स्ट जो risk factor इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है वो है हमारे hormones. ऐसी फीमेल्स जिनको प्यूबर्टी थोड़ा जल्दी आ जाता है, इस प्रकार की फीमेल्स में भी अस्थमा जो है वो थोड़ा कॉमनली देखा गया है। हालांकि इसके पीछे कोई बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्टडी या फिर स्ट्रॉन्ग एविडेंस नहीं है, लेकिन क्लिनिकल प्रैक्टिस में ऐसा पाया जाता है कि जो फीमेल्स में अर्ली प्यूबर्टी आया है उन फीमेल्स में अस्थमा होने के चांसेस थोड़े से बढ़ जाते हैं। तो ये सारे कुछ ऐसे फैक्टर्स हैं कि जो कि अगर आपको लग रहा है कि आपके रूटीन में रहे हैं तो आगे जाके आपको हो सकता है कि अस्थमा हो जाए। और ऐसा कोई हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं होता कि अगर आप पॉल्यूशन में रह रहे हैं तो आपको अस्थमा होगा ही होगा, आप ओबीज़ हैं तो आपको अस्थमा होगा ही होगा। लेकिन क्योंकि ये इस प्रकार की बीमारियां हैं कि अगर एक बार हमारे बॉडी के अंदर आ जाएं तो कहीं ना कहीं जाने में ये बहुत समय लेती हैं, तो इसलिए अगर आप पहले से ही प्रिकॉशन लेके रखेंगे तो वो ओवरऑल आपकी हेल्थ के लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। मैं आशा करती हूँ कि आप समझ पाए होंगे कि ऐसे कौन से फैक्टर्स हैं जो कि आगे जाके बॉडी के अंदर अस्थमा क्रिएट कर सकते हैं, और ये भी कहीं ना कहीं आपको क्लियर हो गया होगा कि अस्थमा जो है वो कंटेजियस नहीं होता। तो अगर आपको इसके अलावा और भी कोई क्वेरी है या ऐसा कुछ है जो कि आप जानना चाहते हैं अस्थमा से रिलेटेड, तो आप हमारी टीम से संपर्क कर सकते हैं, नीचे दिए गए नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या फिर आप कमेंट बॉक्स में अपना नंबर ड्रॉप कर सकते हैं। तब तक आप अपना ध्यान रखिए, हम जल्द मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Stay safe, stay healthy.